सुसाइड मर्डर का ये मामला बहुत हैरान करने वाला है। फैमिली का जो मुखिया है उसने ही पूरे परिवार को खत्म कर दिया और फिर खुद को भी गोली मार ली। जी हाँ, America की California से खबर है। मंडे को खबर आई थी कि एक घर में से जो है रिस्पांस नहीं मिल रहा है फैमिली का। जब पुलिस वहां पर पहुंची, San Mateo police department की तरफ से जब जब पुलिस ऑफिसर्स वहां पर पहुंचे तो वो देखते हैं कि दो ट्विंस बच्चों की डेड बॉडी बाहर पड़ी होती है। किसी भी तरह का कोई निशान नहीं, कोई ट्रॉमा नहीं और किसी भी तरह का कोई गन वुंड भी नहीं, कोई ऐसा नहीं लग रहा था कि गोली मारी गई है। जब वो बाथरूम की तरफ जाते हैं तो वहां पर हस्बैंड वाइफ, हस्बैंड का नाम Anand Henry और वाइफ का नाम एलिस प्रियंका, दोनों की डेड बॉडी पड़ी होती है और दोनों पर गोलियों की छलनी के निशान नजर आते हैं और वहीं पर नाइन एम एम जो पिस्टल है वो भी बरामद की जाती है। आ, ये जो पूरा मामला है ये मंडे का है। पुलिस का ये भी कहना है कि ये जो भी हादसा हुआ है मर्डर सुसाइड, ये सैटरडे को ही हो चुका था, लेकिन इसकी जानकारी मिलती है मंडे को जब पुलिस ऑफिशियल्स वहां पर पहुंचते हैं। Anand Henry और एलिस प्रियंका इंडियन ओरिजिन से हैं और उनके ट्विंस बच्चे जो कि महज चार साल के थे, पूरी फैमिली जो है एक झटके में यहाँ पर खत्म हो जाती है। ये जो मामला है ये भी Gun violence से जुड़ा हुआ नजर आता है आ, या ये कहें कि डोमेस्टिक वायलेंस यहाँ पर नजर आ रहा है। लेकिन हैरान करने वाली बात यह है कि जब फॉर्मर मेटा इंजीनियर, जब उनकी खुद की भी कंपनी है और उनकी वाइफ भी इतने अच्छे ओहदे पर है, तब इस तरह का कदम उठाना आ, क्या कारण रहा होगा जो कदम उठाया है। हालांकि पुलिस हर एंगल से इन्वेस्टिगेशन कर रही है कि वजह क्या है, लेकिन पुलिस ने जो अभी जानकारी शेयर की है, जो आज जानकारी शेयर की है, उसमें यही जानकारी शेयर की है कि पहले Anand Henry यानी कि घर के मुखिया ने अपने बच्चों को मारा जो कि ट्विंस बच्चे थे, उसके बाद अपनी वाइफ को निशाना बनाया और उसके बाद खुद को भी गोली मार ली और पूरे परिवार को एक झटके में खत्म कर दिया। अब तक जो रिपोर्ट सामने आई है San Mateo police department की तरफ से जो रिलीज की गई है, उसमें यह बताया गया है कि जब पुलिस वहां पर पहुंची थी तो बच्चों की जो शव है, बच्चों की जो डेड बॉडीज हैं वो बेडरूम से बरामद हुई थी और जो हस्बैंड वाइफ हैं उनकी डेड बॉडीज जो बाथरूम था वहां से बरामद हुई थी। और साथ ही साथ जो घर का मुखिया था Anand Henry, उनके शरीर पर गोली का एक निशान था और उनकी वाइफ एलिस प्रियंका के शरीर पर कई गोलियों के निशान थे। जबकि बच्चों के बारे में जानकारी नहीं मिल पाई है। पुलिस ने अभी तक इस बात को साझा नहीं किया है कि आखिर बच्चों की मौत कैसे हुई है। दरअसल रिपोर्ट का भी इंतजार किया जा रहा है, लेकिन पुलिस का ये कहना है कि बच्चों के शरीर पर ना तो कोई जबरदस्ती का कोई निशान है, ना गोलियों का कोई निशान है। लेकिन ये बहुत ज्यादा हैरान करने वाली बात यह है कि घर का जो मुखिया था Anand Henry, इतने एस्टैब्लिश फैमिली और इतने करोड़ों का के घर में वो रह रहे थे। और California ये तो वो जगह है जहाँ पर सबसे ज़्यादा इंडियन ओरिजिन इंडिया से आए हुए लोग वहाँ पर रहते हैं और इंडियन अमेरिकनों की इंडियन अमेरिकन की भी संख्या वहाँ पर बहुत ज़्यादा है। क्या कारण रहा होगा जो इस तरीके से इस पूरी वारदात को एक तरह से कहा जाए इसको अंजाम दिया है? हालाँकि पहले ये भी कहा जा रहा था, जो इनिशियल इन्वेस्टिगेशन हो रही थी उसमें ये कहा गया कि हो सकता है कि कोई बाहर से आया हो और उसने इस घटना को अंजाम दिया हो, लेकिन ऐसे कोई भी साइन नहीं मिले जिससे ये पता लगता हो कि कोई बाहर से आया है। लेकिन अब जब पुलिस ने जो अब जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें ये बात कही गई है कि घर का जो मेन सदस्य है यानी कि Anand Henry, उसने ही पूरी वारदात को अंजाम दिया और पहले तो बच्चों को मारा, फिर वाइफ को कई गोलियों से छलनी कर दिया और उसके बाद खुद को भी गोली मारकर सुसाइड कर लिया। तो मर्डर सुसाइड का ये जो मामला है बहुत ही हैरान करने वाला है और दुखद भी है, क्योंकि एक ऐसी फैमिली जिसमें किसी भी तरह की कोई कमी नहीं है, हंसता खेलता एक तरह से परिवार, वेल एस्टैब्लिश्ड, और वो फॉर्मर मेटा इंजीनियर भी रहे हैं, उनकी अपनी एक कंपनी भी थी। तो आखिर क्या वजह रही, क्या ऐसी बात थी जिसकी वजह से इतना बड़ा कदम Anand Henry ने उठाया? लोग भी बहुत ज्यादा हैरान हैं। पिछले कुछ वक्त से देखा गया है कि इस तरह के कई मामले सामने आए हैं। मैसाचुसेट्स में भी हमने देखा था कि एक वेल एस्टैब्लिश्ड फैमिली थी जिसमें हस्बैंड वाइफ, उन्होंने भी गोलियों से मार लिया था खुद को, और डोमेस्टिक वायलेंस का वो केस था और उसमें भी अपनी 18 साल की यंग लड़की को भी गोली मार दी थी, यानी एक तरह से पूरी फैमिली खत्म हो गई थी। और ये जो पूरी वारदात जो मैं आपको मैसाचुसेट्स की बता रही हूँ वो एक मेंशन में हुई थी, यानी आप सोचिए कितने बड़े घर में वो रह रहे थे, कितनी वेल एस्टैब्लिश्ड वो फैमिली थी, किसी भी तरह की कोई कमी नहीं थी। हालाँकि इस मामले में भी कहा गया था कि वो कर्जे में डूबे हुए थे, कई वजह थी जिसकी वजह से उन्होंने ऐसा कदम उठाया। लेकिन ये जो California वाला ये जो मामला है जिसमें एक और इंडियन ओरिजिन की जो फैमिली है वो खत्म हो गई, मैसाचुसेट्स वाली भी इंडियन ओरिजिन की फैमिली थी। तो इस तरह के कई मामले लगातार देखे जा रहे हैं America के अंदर जिसमें इंडियन ओरिजिन फैमिली यहाँ पर आती है, वेल एस्टैब्लिश्ड होती है, सेटल्ड होती है, खुशियां भी होती हैं, फैमिली भी अच्छी खासा कर रही होती है काम, लेकिन उसके बावजूद भी अचानक से इस तरह का जो केस है वो सामने आता है। अब ये जो केस है San Mateo police department, जो California का जो मामला है मर्डर सुसाइड का, इसमें और भी ज्यादा इन्वेस्टिगेशन की जा रही है, ये जानने की कोशिश की जा रही है कि बच्चों की मौत का कारण क्या है। उसकी रिपोर्ट भी जल्द आ जाएगी जिसमें ये जानकारी पुलिस साझा करेगी कि आखिर बच्चों के साथ हुआ क्या था। लेकिन ये कारण अभी तक नहीं पता चल पाया है कि Anand Henry ने आखिर ये कदम क्यों उठाया, हंसते खेलते परिवार को इस तरीके से क्यों खत्म कर दिया। अब इंतजार होगा San Mateo police department की रिपोर्ट का कि आखिर बच्चों के साथ क्या हुआ था। लेकिन आप इस पूरे मामले को किस तरीके से देखते हैं, क्या क्या आप थॉट रखते हैं, क्या विचार रखते हैं, कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा।